तो बृहस्पति और शुक्र की युति के बारे में हम चर्चा कर रहे थे मेष लगन के विभिन्न भावों के लिए, और अब ये हमारी अंतिम वीडियो रहेगी मेष लगन के बारहवें भाव के लिए, अगर आपका बृहस्पति और शुक्र का युति मीन राशि में है तो। तो यहाँ ये दोनों की अगर प्लेसमेंट आपके चार्ट में है तो किस प्रकार के प्रभाव और परिणाम आपको इस युति से देखने को मिल सकते हैं, आपको इस युति को कैसे जज करना चाहिए। यहाँ देखिए, कोई भी प्लेनेट अब वक्री नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी प्लेनेट इनमें से वक्री होता है तो उसके प्रभाव में कमी आ जाएगी। और ये कंजक्शन इसलिए भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि इसमें Jupiter और Venus यानी बृहस्पति और शुक्र दोनों मिलकर बहुत सारी हमारी लाइफ की जो चीज़ें हैं या जो कारकत्व है हमारी लाइफ का, उसको कवर कर देते हैं। इसलिए इन दोनों का ही युति हमारे लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा सबसे बड़ी बात आती है मैरिज को लेके, क्योंकि पुरुष के चार्ट के हिसाब से शुक्र को उनकी वाइफ का कारक माना जाता है, जबकि स्त्रियों के चार्ट के हिसाब से अगर देखा जाए तो बृहस्पति को उनके हस्बैंड का कारक माना जाता है। इसलिए जब इन दोनों की ही युति होगी तो चाहे वो पुरुष के चार्ट में हो चाहे स्त्री के चार्ट में, वहाँ मैरिड लाइफ पर बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ेगा इस कंजक्शन की वजह से। अब जब भी बारहवें भाव में ये कंजक्शन बनता है तो ये हमारे लिए और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है, क्योंकि इस केस में बृहस्पति को अगर देखा जाए तो बृहस्पति नौवें और बारहवें घर के स्वामी हैं, और यहाँ वो बारहवें घर के स्वामी के साथ यानी शुक्र जो है, शुक्र उच्च के हो गए और बारहवें घर के स्वामी के साथ ही स्थित होंगे। तो शुक्र आपके चार्ट में दूसरे और सातवें घर के स्वामी हैं। तो वैसे तो अगर देखा जाए तो हम सातवें भाव के स्वामी को बारहवें घर में बैठे हुए उतना अच्छा नहीं मानते। इसमें हो सकता है कि मैरिज के बाद में आपका फॉरेन सेटलमेंट होगा, आपके पार्टनर की हेल्थ ख़राब हो जाएगी, या पार्टनर पर बहुत ज़्यादा आपको खर्चा करना पड़ेगा। बहुत सारी ऐसी चीज़ें निकल के आती हैं इस प्लेसमेंट से। बट यहाँ पे क्योंकि जो शुक्र बैठे हैं वो बारहवें घर के स्वामी यानी Jupiter के साथ ही बैठे हैं, तो अब इसका मतलब ये भी है कि आपका विदेश सेटलमेंट तो होगा, लेकिन विदेश सेटलमेंट के साथ ही आपकी किस्मत खुल जाएगी। अब हालांकि इस युति पर किसी भी अन्य ग्रह का अगर प्रभाव है तो आपको उसको भी देखना पड़ेगा, और फिर आपको ये भी देखना पड़ेगा कि इनमें से दोनों में से कोई भी वक्री नहीं होना चाहिए, और अगर इनमें से कोई भी अगर अस्त भी होता है तो आपको उसको भी देखना है, क्योंकि अस्त होने के केस में हम फिर सूर्य को देखेंगे, और सूर्य आपके चार्ट में पांचवें भाव के स्वामी, पांचवें भाव के स्वामी होकर अगर सूर्य इनमें से किसी को भी अस्त कर रहे हैं तो ऐसे में आपकी क्रिएटिव स्किल्स पे, आपकी इमेजिनेशन स्किल पे बहुत गहरा असर पड़ेगा और आपके डिसीजन मेकिंग पे भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ेगा। अब सबसे पहले हम यहाँ बृहस्पति को लेते हैं। बृहस्पति अगर देखा जाए तो पुरुष और स्त्री दोनों के लिए ही वो ज्ञान के कारक हैं, लक के कारक हैं, संतान के भी कारक हैं और धन समृद्धि के भी कारक हैं। तो ऐसा जो बृहस्पति है वो निश्चित रूप से आपको फॉरेन से कहीं ना कहीं ज़्यादा फायदा करवा सकता है, और बृहस्पति का ये खुद का घर ही है, और यहाँ पर बृहस्पति आपको थोड़ा अकेलापन भी देंगे। लेकिन ऐसा बृहस्पति आपको अगर शुक्र के साथ युति कर रहे हैं तो निश्चित ही काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल प्रोग्रेस देने के साथ साथ आपको धन और लग्जरी की भी काफ़ी ज़्यादा सुविधा देंगे लाइफ में।
तो यहाँ शुक्र पर बृहस्पति की वजह से भी एक स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ेगा, और क्योंकि ये बृहस्पति का खुद का घर है तो यहाँ बृहस्पति अगर थोड़ी बहुत डिग्री वाइज अगर बली ना भी हो तो भी यहाँ बृहस्पति अपनी पूरी तरीके से चला सकते हैं इस भाव में। बट शुक्र भी यहाँ बिल्कुल भी कम नहीं है, क्योंकि शुक्र यहाँ उच्च के होते हैं, इसलिए अब शुक्र अगर अस्त हो जाते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा आपकी क्रिएटिविटी और आपके इमेजिनेशन के लिए, आपके धन और लग्जरी के लिए। लेकिन अगर शुक्र यहाँ वक्री हो जाते हैं तो उस केस में हालांकि आपको फिर उतने अच्छे परिणाम नहीं आ सकेंगे शुक्र के। अब यहाँ पे क्योंकि Jupiter ही डिस्पोजिटर हैं खुद ही, और Jupiter डिस्पोजिटर होने की वजह से अब Jupiter यहाँ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो Jupiter और शुक्र का ये युति है तो दोनों ही शुभ ग्रह हैं। दोनों शुभ ग्रह होने के केस में ऐसा जो युति है वो आपको बहुत ही लाइफ को बैलेंस करने में मदद करेगा हमेशा ही, क्योंकि एक तरफ जहां बृहस्पति बहुत ही ज़्यादा पूजा पाठ, धार्मिक कार्यों को या तंत्र मंत्र से संबंधित कार्यों को, स्पिरिचुअलिटी को, इन सबको रिप्रेजेंट करते हैं, वहीं शुक्र बहुत ज़्यादा भोग विलास को और लग्जरी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कोई भी ऐसा जातक अपने जीवन में दोनों का अच्छा सुख भोगेगा। एक तरफ जहां वो बहुत ज़्यादा लग्जरियस लाइफ भी जिएगा, रिलेशनशिप वगैरह का भी काफ़ी अच्छा आनंद लेगा, साथ साथ में वो काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल भी होगा। तो कोई भी ऐसा जातक अपनी लेटर एज में ज़्यादा से ज़्यादा आपको स्पिरिचुअल नजर आएगा और अपनी यंग एज में ज़्यादा से ज़्यादा वो सोशली एक्टिव हो सकता है या वो लग्जरी और पैसे के पीछे थोड़ा ज़्यादा दौड़ने वाला हो सकता है। अब यहाँ बृहस्पति मुख्य रूप से ज्ञान के कारक हैं। ज्ञान के कारक बृहस्पति जब शुक्र के साथ स्थित होंगे तो ये आपके धन से संबंधित काम करने, कोई भी लग्जरी आइटम से संबंधित काम करने या ऐसा कोई भी बिजनेस करने के लिए भी बहुत बेहतरीन स्थिति है। इसके साथ साथ अगर स्त्री के चार्ट में ये स्थिति है तो क्योंकि बृहस्पति उनके लिए उनके हस्बैंड को रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए जो आपको पार्टनर मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा ज्ञानी और समझदार तो होगा ही स्त्रियों के केस में, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा लग्जरी जीवन जीने वाला भी होगा। बट हो सकता है कि उसका ध्यान थोड़ा सा आपकी शादी होने के पश्चात किसी और स्त्री की तरफ भी जा सकता है। यहाँ पर फिर आपको ये देखना पड़ेगा कि बृहस्पति और शुक्र कितने ज़्यादा क्लोज हैं। अगर मान लो यहाँ बृहस्पति शुक्र के बहुत ही ज़्यादा क्लोज हुए तब तो आपके जीवन साथी का ज़्यादातर जो अदर स्त्रियों के साथ जो रुझान है वो उतना ज़्यादा नहीं रहेगा। अदरवाइज़ अगर यहाँ डिग्री वाइज ज़्यादा दूरी है तो फिर हो सकता है कि रुझान रहे। तो ऐसे में मोस्टली मोस्ट ऑफ केसेस में हमें ये देखने को मिलेगा, अगर या तो किसी भी स्त्री के चार्ट में ये युति है तो उनके हस्बैंड के बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स होने के चांसेस बनेंगे, और अगर किसी पुरुष के चार्ट में अगर ये युति है तो उस पुरुष के खुद के बहुत ज़्यादा अफेयर्स होने के चांसेस बनेंगे। अब क्योंकि पुरुषों के लिए शुक्र खुद उनकी वाइफ के कारक हैं, ऐसे में आपकी वाइफ से आपको समय के साथ साथ बहुत ज़्यादा डिटेचमेंट फील हो सकती है, और यहाँ बृहस्पति जितने ज़्यादा शुक्र के क्लोज होंगे उतने ही ज़्यादा पुरुषों को अपनी सेक्सुअल लाइफ को हैंडल करने में दिक्कतें आएंगी अपने पार्टनर के साथ। तो ऐसे में एक बहुत ही ख़राब सी स्थिति आपके रिश्ते को लेके, रिलेशनशिप को लेके क्रिएट होगी आपकी वाइफ के साथ। लेकिन स्त्रियों के केस में ये थोड़ा डिफरेंट है जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है।
अब यहाँ पे देखिए बृहस्पति नौवें भाव और बारहवें भाव दोनों के ही स्वामी हैं, तो ऐसे में आप अपने हायर एजुकेशन के लिए, अपने किसी रिसर्च पर्पज़ के लिए, आध्यात्मिक पर्पज़ के लिए या किसी भी अदर पर्पज़ के लिए विदेश यात्रा कर सकते हैं और इवन विदेश में सेटल होकर ज़्यादा से ज़्यादा धन और लग्जरी और ज्ञान भी प्राप्त कर सकते हैं। जहां शुक्र यहाँ एक तरफ धन और लग्जरी को रिप्रेजेंट करते हैं, वहीं बृहस्पति बहुत ज़्यादा हायर नॉलेज को रिप्रेजेंट करते हैं। इस वजह से अगर पुरुष या स्त्री दोनों का ही अगर चार्ट हो तो उनके मैरिज के पश्चात विदेश यात्रा होने और विदेश में सेटलमेंट होने के बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस होंगे। लेकिन स्त्रियों के केस में ये थोड़े चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। वो इसलिए बढ़ जाएंगे क्योंकि बृहस्पति वहाँ वो बारहवें भाव का स्वामी खुद ही है। ऐसे में स्त्रियों के केस में ये होगा कि जिनके साथ भी उनका मैरिज हो रहा है, यानी जो भी उनका हस्बैंड है, उसकी वजह से वो फॉरेन सेटल हो सकते हैं। लेकिन पुरुषों के केस में अगर इस युति को लिया जाएगा तो पुरुषों के केस में ऐसा नहीं है कि पार्टनर जो है आपका उसकी वजह से आप विदेश जाएंगे, बल्कि पार्टनर के लिए आप ज़्यादा खर्चा करेंगे और पार्टनर को भी आप अपने साथ लेके जाएंगे। आप अपने किसी स्पिरिचुअल पर्पज़ से या किसी भी ऐसे रिसर्च पर्पज़ से विदेश जाएंगे और विदेश में सेटल होकर आप ज़्यादा नेम फेम हासिल कर सकते हैं, ज़्यादा धन और लग्जरी हासिल कर सकते हैं। इसका मतलब ये भी है कि आपको विदेश जाने के बाद नए कुछ इनकम सोर्सेज आपके लिए खुल सकते हैं। अगर आप विदेश नहीं जाते हैं, अपनी कंट्री में ही रह रहे हैं इस युति के होते हुए, तो आपको अपने खर्चों को हैंडल करना उतना आसान नहीं होगा। जीवन साथी की हेल्थ के लिए भी थोड़ा खतरा रहेगा। अगर यहाँ पे शनि जैसे ग्रह का संबंध है, मंगल जैसे ग्रह का संबंध है, सूर्य जैसे ग्रह का संबंध है, तो रिजल्ट थोड़े बहुत बदल सकते हैं। अगर यहाँ चंद्रमा का संबंध है तो इमेजिनेशन में और क्रिएटिविटी में और ज्ञान में ज़्यादा से ज़्यादा वृद्धि होगी और आप काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होंगे काफ़ी सारे रिलेशंस को लेके, चीज़ों को लेके, धन को लेके, और थोड़े से चिंतित ज़्यादा रहेंगे कभी-कभी। बट अब आपको महादशा पर भी डिपेंड करेगा। अगर इनमें से किसी की भी महादशा आती है तो उसी के हिसाब से आपको देखना है। जैसे मान लो अगर बृहस्पति की महादशा है और अगर पुरुष का चार्ट है तो वो अपने आध्यात्मिक पर्पज़ के लिए, ज्ञान प्राप्ति के पर्पज़ के लिए या कोई भी रिसर्च पर्पज़ के लिए विदेश जाएगा। अगर किसी स्त्री के चार्ट में ये स्थिति है तो हो सकता है कि उनके जो हस्बैंड होंगे वो स्पिरिचुअल पर्पज़ या अपने किसी धार्मिक पर्पज़ के लिए या अपने किसी स्टडी पर्पज़ के लिए विदेश जाएं। यहाँ पे लेकिन ये युति आपकी ओवरऑल पूरी लाइफ पर इम्पैक्ट डालेगी, क्योंकि जहाँ पर ये बृहस्पति लक के कारक भी हैं, वहीं ये संतान के कारक भी हैं। ऐसे में ऐसा भी हो सकता है कि मैरिज के बाद आप विदेश गए, विदेश में सेटल भी हो गए और वहीं पर आपको संतान उत्पत्ति हो गई। तो संतान जो आपकी अगर विदेश में सेटल होने के बाद उत्पन्न होती है तो वो आपके लिए एक्सट्रीमली लकी रहेगी। अब स्त्रियों के केस में अगर हम इसको लेंगे तो स्त्रियों के केस में इनके हस्बैंड जो होंगे, यानी किसी भी स्त्री के अगर ये युति है तो उसके हस्बैंड उसके लिए काफ़ी ज़्यादा लकी होंगे, बहुत ज़्यादा फेवरेबल होंगे और ज्ञान के मामले में उसके हस्बैंड उसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। लेकिन पुरुषों के केस में अब ऐसा नहीं होगा। पुरुषों के केस में ये होगा कि जीवन साथी आपको बहुत अच्छी सलाह देने वाला होगा, बहुत अच्छा ज्ञान देने वाला होगा, लेकिन लक की थोड़ी संभावना आपके लिए कम हो जाती है। अगर शुक्र बहुत ज़्यादा क्लोज है बृहस्पति के, तब जरूर आपका लक विदेश सेटल होने से या अपने जन्म स्थल से दूर जाने से साथ दे सकता है।
अब आपको ये भी देखना पड़ेगा कि इन दोनों का ही दृष्टि आपके सिक्स्थ हाउस पर है। ऐसे में आपका डेली रूटीन, आपका डेली के कामकाज को बनाने में, उसको सही तरीके से निर्धारित करने में, आपको सही डिसीजन लेने में, ये दोनों ही ग्रहों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसके साथ साथ ये कंजक्शन होते हुए चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो, उनके जीवन में खर्चे बहुत ज़्यादा लगे रहेंगे हमेशा ही। तो पैसा आपका बचेगा नहीं, भले ही आपने किसी को चैरिटी कर दी, चैरिटी करके भी आप काफ़ी ज़्यादा खुश रहेंगे, लेकिन आप एक तो बहुत गलत तरीके से पैसा कमाने के लिए नहीं देखेंगे। एक जो भी पैसा आपने कमाया उसको सही ढंग से यूज़ भी लेंगे। लेकिन भोग विलास, लग्जरी और आध्यात्मिक दोनों ही प्रकार से अगर देखा जाए तो आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड हो सकती है। अब यहाँ पे हम सबसे पहले इनकी दृष्टियों के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। मान लीजिए सबसे पहले अगर बृहस्पति की दृष्टियों के हिसाब से चर्चा करें तो बृहस्पति की जो दृष्टि पड़ेगी अपने उच्च के घर पे पड़ेगी, आपके फोर्थ हाउस पे। ऐसे में बृहस्पति आपको छोटी आयु से ही काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल बना सकता है, आपको काफ़ी ज़्यादा विदेश में सेटल होने की तरफ या रिसर्च पर्पज़ की तरफ आगे बढ़ा सकता है। लेकिन घर परिवार की चिंता ऐसा बृहस्पति बहुत ज़्यादा देगा, स्पेशली आपकी माताजी की बहुत ज़्यादा चिंता देगा। आपकी माताजी के स्वास्थ्य के लिए उतनी अच्छी स्थिति नहीं है, तो आपको बेसिकली अपना घर छोड़ना ही पड़ सकता है पहले ही स्टडी पर्पज़ के लिए। तो अगर आप छोटी आयु में हैं और अगर आपको इसी प्रकार का कोई विचार आ रहा है अपने घर छोड़ने जैसा या कहीं दूर सेटल होने जैसा या इवन विदेश सेटल होने जैसा, तो आप उस पर प्लानिंग ज़रूर करके चल सकते हैं आगे के लिए। इसके साथ साथ यहाँ जो बृहस्पति का दृष्टि है वो आपके सिक्स्थ हाउस पर है और शुक्र का दृष्टि भी आपके सिक्स्थ हाउस पर है। अगर सिक्स्थ हाउस में कोई भी क्रूर ग्रह बैठा है तो आपको मैरिज के बाद अपने पार्टनर से काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट होने के चांसेस बनेंगे। और अगर शुक्र की महादशा किसी भी जातक को आ गई और अगर वो पुरुष जातक है तो उनकी जो वाइफ है उसकी वजह से ज़्यादातर डिस्प्यूट क्रिएट होने के चांसेस बनेंगे कि आप रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा असंतुष्ट हैं और आप अपने जीवन साथी से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं, बिल्कुल भी वो आपको सपोर्ट नहीं कर पा रहा। अगर किसी स्त्री के चार्ट में अगर ये स्थिति है तो स्त्री के केस में उनके हस्बैंड बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होने के चांसेस हैं और खर्चे भी वो बहुत ज़्यादा करेंगे, अपने मनी मैनेजमेंट को लेके वो उतने अच्छे साबित नहीं होंगे। फिर यहाँ से बृहस्पति का दृष्टि है आपके आठवें भाव पे। आठवें भाव पे ये जो दृष्टि है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ज्ञान प्राप्ति में, आध्यात्मिक प्रोग्रेस में, आपके सिक्स सेंस को बढ़ाने के लिए। इसके साथ साथ जो भी जिस भी विषय से आप अनभिज्ञ हैं या जो बहुत ही मिस्टीरियस विषय हैं उसमें भी ऐसा बृहस्पति आपकी रुचि को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएगा। अब बारहवां भाव है वो ड्रीम्स का है। ड्रीम्स के मामले में अगर यहाँ शुक्र ज़्यादा मजबूत है तो आप बहुत ज़्यादा जीवन में धन कमाने या लग्जरियस लाइफ जीने के प्रति ज़्यादा सोचेंगे। अगर यहाँ बृहस्पति ज़्यादा स्ट्रांग हो या बृहस्पति बहुत ज़्यादा बली हो तो निश्चित ही आप स्पिरिचुअल साइड ज़्यादा रुझान रखेंगे अपनी लाइफ में। अब आपको यहाँ आपके सिक्स्थ हाउस में कोई भी अन्य ग्रह बैठा है उसको भी ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि उसका डायरेक्ट दृष्टि पड़ेगा इन दोनों पर ही। ऐसे में यहाँ पर आपको काफ़ी सारी समस्याएं, काफ़ी सारे इश्यूज देखने को मिल सकते हैं अगर वो एक क्रूर ग्रह है तो। तो यहाँ मेनली सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा आपकी लाइफ स्टाइल पे, आपके मैरिज पे, मैरिज के बाद के आपके जीवन पर। तो इस प्रकार से आपको इस युति को देखना है।